ओम शांति। 20 दिसंबर 2023 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, श्रेष्ठाचारी दुनिया में ऊंच पद पाने के लिए सच्चा ब्राह्मण बनना है। सच्चे ब्राह्मण की विशेषता है वो योगी तो होता है, ज्ञानी तो होता है और श्रीमत पर चलता है, सदा सेवा में बिजी रहता है, पवित्रता की धारणा होती है। ये विशेषताओं पर आज की मुरली में बाबा ने अटेंशन दिलवाया। इन विशेषताओं को आज सारा दिन चिंतन में रहें, रखेंगे तो भविष्य में ऊंच पद पा सकेंगे। योगी तो आत्मा के लिए आज बाबा ने कहा, योगी तो आत्मा अर्थात परमात्मा को साथ रखने वाला, सदा ही परमात्मा की याद में रहने वाला योगी तो आत्मा कहलाती है। योगी में पावर अच्छी होती है। योगी तो आत्मा परमात्मा को प्रिय है। योग नहीं तो धारणा भी नहीं हो सकती है। योगी आत्मा ही ज्ञान की धारणा अर्थात श्रेष्ठ कर्मों की धारणा कर सकते हैं। योगी तो आत्मा बनने के लिए जो बाबा ने योग की विधि बताई, देही अभिमानी बन विचित्र बाप की याद में रहना, अर्थात जब हम स्वयं को निराकार समझेंगे तो निराकार बाप की याद रहेगी। योगी तो आत्मा निरंतर योगी होती है, अर्थात कर्म योग के द्वारा कर्म भोग को भी परिवर्तन करने वाली भाग्यशाली आत्मा कहलाती है। तो आज सारा दिन निरंतर याद में रहने का अभ्यास करने के लिए परमात्मा के स्वरूप परमात्मा से होने वाली प्राप्तियों को स्मृति में रखेंगे। विचित्र बाप है जिसका कोई चित्र नहीं है, वैसे मैं आत्मा भी निराकार हूँ। उस विचित्र बाप से होने वाली प्राप्तियों को स्मृति में लाएंगे। वो हमें पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनाते हैं, हमें पीसफुल बनाते हैं और वो हमें प्रिंस अर्थात सूर्यवंशी घराने की लायक बनाते हैं। वही नॉलेजफुल गॉड फादर कहलाते हैं। ये नॉलेजफुल गॉड फादर केवल एक बाप ही है, उसको ज्ञान का सागर, शांति का सागर भी कहते हैं, क्योंकि हमें शांति से भरपूर करते हैं, अर्थात हमें पीसफुल बनाते हैं, हमें राजयोग सिखलाते हैं, भविष्य में ऊंच पद के अधिकारी बनाते हैं। तो ऐसे होने वाली प्राप्तियां और उसकी महिमा को सारा दिन स्मृति में रखेंगे तो योग लगा रहेगा। और दूसरा है ज्ञानी तो आत्मा। तो बाबा ने कहा ज्ञानी तो आत्मा बाप को प्रिय है, क्योंकि ज्ञानी तो आत्मा, योगी तो आत्मा अवश्य होगी।
तो ज्ञान का चिंतन आज सारा दिन करते रहना है। सतयुग में अर्थात सृष्टि के आदि में राम संप्रदाय थी, किसी प्रकार का कोई दुख नहीं था, इसीलिए उस समय सभी आत्माएं सुखी थी। एक धर्म था, सबसे ऊंच धर्म था आदि सनातन देवी देवता धर्म, जिसको सर्वोत्तम धर्म भी कहते हैं, और सर्वोत्तम कुल था, विष्णु कुल था। और जब मध्यकाल आता है तो भक्ति शुरू होती है, रावण संप्रदाय होता है तो भ्रष्टाचारी बन जाते हैं। तो श्रेष्ठाचारी दुनिया से जब भ्रष्टाचारी दुनिया होती है, भक्ति करते दुख को दुखी होना शुरू हो जाते हैं, तो संगम पर आकर के बाप ब्राह्मणों को रचते हैं। हम ब्राह्मण सो देवता बनते हैं, हम ब्राह्मण ही पुरुषार्थ कर विश्व का बादशाही लेते हैं। अर्थात ये चिंतन में रखना है कि इसी हम ब्राह्मणों का ही अंतिम जन्म तक इतना यादगार है, तो मंत्र में भी गाते हैं ब्राह्मण सो देवताएं नमः। ब्राह्मणों का मान आज तक भी है। तो ब्राह्मणों की विशेषताओं का चिंतन करते रहना है। उसके साथ ज्ञान स्वरूप बनने के लिए बाबा ने ये भी कहा है कि सारा दिन देह अभिमान से मुक्त होने के लिए बाप की श्रीमत पर चलना है। जो ब्राह्मण बच्चे होते हैं आज्ञाकारी होते हैं, तो बाबा ने कहा श्रीमत से ही श्रेष्ठ पद के अधिकारी बनते हैं, श्रीमत से ही बुद्धि की लाइन क्लियर हो जाती है। श्रीमत ये है कि बाप ने जो माताओं को रिगार्ड दिया है तो गोपों को भी माताओं को रिगार्ड देना है, देह अभिमान में नहीं आना है, ऐसा कोई कर्म नहीं करना है जिससे बाप का नाम बदनाम हो जाए। निश्चय बुद्धि रहना है, बाप को छोड़ना नहीं है, अर्थात बाप को भूलना नहीं है। तो इस श्रीमत का पालन करते रहना है, तब ही अंदर पवित्रता की धारणा होगी, क्योंकि शांति का सागर बाप आकर के हम बच्चों को पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं। जब जो बच्चे पवित्र बनते हैं वो ही वर्षा ले सकते हैं, अर्थात अर्थात वो बच्चे ही मालिक बनते हैं। तो पवित्रता की प्रतिज्ञा क्या करनी है? पवित्रता के जन्म को जब स्मृति में रखेंगे कि हम शिव बाबा के पोतरे हैं, ब्रह्मा के बच्चे हैं और वर्षे के अधिकारी हैं, तो हम ही विष्णु कुल में कुल का हमें वर्षा मिलता है। इसलिए गायन भी है, भगवान सच्चा ब्राह्मण जो होता है उसमें पवित्रता की धारणा होती है। शांति का सागर स्वयं आकर के हम ब्राह्मणों को पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं। जो बच्चे पवित्रता की प्रतिज्ञा करते हैं 21 जन्मों के लिए वर्षे का अधिकारी बन जाते हैं, अर्थात मालिक बन जाते हैं। इस संगम पर जब हम परमात्मा से मिलन मनाते हैं तो इसी का ही गायन है मंगलम भगवान विष्णु, अर्थात जीवात्माओं का परमात्मा से मिलन होने से विष्णु कुल के अधिकारी बन जाते हैं। तो जब हम अपने कुल की स्मृति में रखें रहेंगे तो पवित्रता की धारणा स्वतः ही हो जाती है। तो बाप ने यही कहा है कि बाप को याद करने से, पावन बनने से तुम पावन दुनिया के मालिक बन जाएंगे, अर्थात मेरे पास आ जाएंगे। तो इस समय इस स्मृति को ध्यान में रखते हुए पवित्रता की धारणा करनी है। और फिर सर्विस के लिए बाबा ने कहा है कि सर्विस करने के लिए तुम्हें नई नई युक्तियाँ निकालनी है। तो उसके लिए विधि जो बताई है सर्विस की, कि तुम्हें ये बताना है कि Brahmakumaris क्यों बोला गया है और माताओं को आगे क्यों रखा गया है। कुमार जो मैरिड है वो भी कुमारी कहलाती है। ज्ञान का कलश माताओं के ऊपर रखा गया है और जो मम्मा है वो भी मुख वंशावली है, क्योंकि दुनिया वाले मुख वंशावली का अर्थ नहीं समझते हैं। इसी तरह ज्ञान गंगा के बारे में बताना है, मम्मा के बारे में बताना है और बाबा का परिचय देना है। ब्रह्मा विष्णु शंकर जो है वो सूक्ष्म वतनवासी है, उसके बारे में बताना है। तो इस तरह ज्ञान के जो भी पॉइंट है उनको पहले चिंतन करना है, फिर उसको समझा करके उसकी सेवा करनी है। ओम शांति।